जिलादी कारी बुलंद शहर रविंद्र कुमार ने आज जनपत के दो खिलाडियों को जिला खेल कूद प्रोचसाहन समिधी की ओर से 25-25 अजार का चेक प्रोचसाहन राशी के रूप में दिया दोनों खिलाडियों कंतराश्च स्तर पर चैन होने पर खूर्जा निवासी इमान शुपाद्याय का किक बॉक्सिंग में एवं भुलन शहर निवासी गीता तेवतिया ध्यापिका को पावर लिफ्टिंग में चैन पर प्रोचसाहन के रूप में चेक दिये देखे जिला प्रुशासन की हमेशा कोशिस रहती है कि यहां के बच्चे खेलकूद में आगे जाएं राश्टिय अंतराश्टिय अस्तर पे अपना नाम आगे बढ़ाएं इसी के पहत हमने शनिवार को भी दो बच्चियों को प्रोचसाहन हेतू 25-25,000 रूपिय दिये थे बाहर पाटिस्पेट करने जा रहा है उनके प्रोचसाहन हेतू हमने जिला प्रोचसाहन खेलकूद प्रोचसाहन समीती से कुछ घंडासी दी है और हमें उन दोनों को शुप खामना है 14 वर्षी हमानशू ने केक बॉक्सिंग में राजिस्तर पर तीन कोल्ड जिबकि राश्चसर पर एक गोल जीत कर जिले कहीं नहीं बलकि देश का भी नाम रॉशन किया है दिली के ताल 14 स्टेडियम में 9 फर्वरी से 13 फर्वरी तक आयोजित आगामी खेल प्रतियोगिता में हमानशू अब देश के लिए खेलते नज़र आएंगे गीता ने भी पावर लिफ्टिंग में राश्चसर पर गोल जीत कर इस देश में छाप छोड़ी एक अध्यापिका की इस हिम्मत और लगन को प्रोच साहन देकर बुलन शेहर डियम ने आज दोनों खिलाडियों को 25 पच्चेस हजार उपय का चेक देकर सम्मानित किया और आगे भी देश का नाम रोशन करनी की कामना की है सर मेरा नाम भीता तेवतिया है मैं गनोरा शेख में जूनिर आई स्कूल में गेम स्टीचर हूँ जो की गलॉक्टी व्लोग में बढ़ता है सर अभी मैंने 23 नवंबर 2019 को दिल्ली में जो आयोजी तुही थी नेस्नल बेंच प्रेस उसमें मेरा ब्रोल मेडल था 82.5 गोल्ड की है ये मेरा अपना विश्वास है के मेरी इतनी महनत है के वहां मुझे गोल्ड मिले मैं नाम हिमान शुपाद्या है, मैं इंटरनेशनल खेलने जा रहा हूँ इसलिए मिज़े चेक मिला है क्या खेल खेलते हैं? मैं किक बोक्सिंग केलता हूँ आप कौन से खेल खेल जुगा है पहले? मैं लग क्यों से प्रजिक्त आँ भाग लिया है? मैं नेशनल खेल जुगा, स्टेट खेल जुगा, सत्था अठाइस उन्टिस को नेशनल वोतार आई बेली में, महां मेरा गोल लगा था एडिटर इन चीफ इकबाल सेफी के साथ हमेज सेफी, टाइम 24 न्यूज